मुझसे लिख के ले लो भाई। अगर आपको लगता है कि Tata Motors एक इको फ्रेंडली, बजट फ्रेंडली और देशभक्ति वाली गाड़ियां बनाता है तो आपको Tata Curvv देखने के बाद एक सॉलिड झटका लगने वाला है। एक ऐसी SUV जिसे देख के लगता है कि डिजाइन टीम ने एक लैम्बोर्गिनी का पोस्टर देख के इंस्पिरेशन ली हो, लेकिन बजट में ऑल्टो बन गई। Let's take a non so serious sarcastic journey through everything wrong with Tata Curvv, petrol हो, diesel हो या बाकी सब। तो सबसे पहले बात करेंगे, डिजाइन है लैम्बोर्गिनी की सस्ती कॉपी। Tata Curvv को देखते ही आपको पहली बार जो याद आएगी वो है एक ओवर हाइप्ड स्पोर्ट्स कार जो असली में कभी नहीं बन पाई। कूपे SUV बनाने का सपना तो बड़ा अच्छा था Tata Motors का, लेकिन ये जो Curvv का फ्यूचरिस्टिक डिजाइन है ना, लगता है किसी ने 2050 का एक स्केच देख के 2024 में 1980s की टेक्नोलॉजी से बना दिया हो। फ्रंट से एलईडी लाइट्स ऐसी दिखेंगी जैसे गाड़ी ने डिस्को करना स्टार्ट कर दिया, और बैक से वेल पता नहीं किस एंगल से अट्रैक्टिव लगता है। इंजन ऑप्शंस में petrol या diesel कोई भी चलेगा, बस गाड़ी चलती रहनी चाहिए। Curvv petrol variant ले लो या Curvv diesel, परफॉर्मेंस का जो लेवल है ना, बस ऐसा समझो कि आपको रोज ऑफिस लेट ही पहुंचना पड़ेगा। Tata Curvv petrol में इंजन तो लगा है, लेकिन ऐसा लगता है कि गाड़ी का शोरूम तक ही जिंदा रहने का इरादा है। हाईवे पे अगर आप किसी छोटी गाड़ी को ओवरटेक करने का भी सपना लेके चल रहे हो ना, तो बेचारी Curvv बस हॉर्न बजा बजा के सिंपैथी ही देगी। और diesel, diesel फ्यूल पे चलने वाली गाड़ी होनी चाहिए फास्ट, पावरफुल, लेकिन अपनी Curvv diesel इतनी लेजी है कि थोड़ा धक्का मारने का मन करता है। अब अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो कछुए जैसी स्पीड, मतलब Tata Curvv का नाम Curvv शायद इसीलिए रखा गया है क्योंकि आपको बस सड़क के कर्व्स पे ही इससे उम्मीद रखनी चाहिए। स्ट्रेट रोड पे तो भाई भूल जाओ कोई थ्रिल मिलेगा। स्टीयरिंग ऐसा सॉफ्ट जैसे बटर लग गया हो, लेकिन जब जरूरत पड़े टाइट कॉर्नरिंग की तो भाई साहब ये गाड़ी आपको डिच करके निकल सकती है, बिल्कुल ऐसे जैसे पुरानी फिल्मों के विलन निकलते थे। फीचर्स का बोलूं, कोई कोई तो स्पेस एज के नाम पे स्टोन एज का काम कर रहा है। Curvv Tata Motors ने फुल ब्रैगिंग राइट्स ले रखे हैं कि भाई हम तो फ्यूचरिस्टिक फीचर्स दे रहे हैं, फ्यूचर तो दूर की बात है, प्रेजेंट ही संभाल लो। इंफोटेनमेंट सिस्टम का टच स्क्रीन इतना स्लो है कि अगर आप डेस्टिनेशन से सेट करो तो लगता है नेक्स्ट सेंचुरी में पहुंचोगे। और अगर आपको लगता है कि Tata Curvv 2024 में एआई या वर्चुअल असिस्टेंट होगा जो आपको स्मार्ट फील करवाएगा, तो भूल जाओ, आप ही असिस्टेंट बन जाओगे। अब अगर कोई एआई का अपडेट आया तो वो अलग बात है, फिलहाल की तो कहानी यही है बॉस। कुछ चीजें तो फिर भी मैं कहूंगा हाँ भाई टाटा ने फ्यूचरिस्टिक बनाया है डिजाइन में। ये wireless phone charging, Bluetooth connectivity, WiFi connectivity, Android Auto, Apple CarPlay और भी काफी कुछ दिया है। Tata Curvv की वैसे सेफ्टी के बारे में अगर हम बात करें तो भाई साहब Curvv को मिलता है एडास लेवल 2, जिसके अंदर forward collision warning, automatic emergency braking, lane departure warning, lane keep assist जैसे बहुत सारे और फीचर्स हैं। अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी है, even antilock braking system, day and night IRVM, curtain airbags, electronic brake force distribution भी दिया है। प्राइसिंग यहाँ पे है एक दिल दुखाने वाला ट्रुथ। Curvv की कीमत ऐसी रेंज में सेट की गई है जैसे Tata Motors ने सोचा हो जनता इमोशनल है, प्राइस देख के तो गाड़ी जरूर ही लेगी, लेकिन सच तो यह है कि Tata Curvv price on road सुनते ही आपका दिल टूट जाएगा, क्योंकि जो प्रोमिसेस दिए गए हैं उसके बदले में आपको मिलती है एक ग्लोरीफाइड हैचबैक जिसे बस थोड़ा हाइट दे दी गई है। अब Curvv के ऑन रोड प्राइस सुन के लगता है गाड़ी के साथ एक छोटा पर्सनल असिस्टेंट मिलेगा जो हर रोड ब्लॉक पे आपको चेयर करेगा, लेकिन ये सब सपने एड्स की तरह हैं। रियलिटी में बस एक महंगी SUV मिलेगी जो पावर के नाम पे आपको स्लीपी बनाकर छोड़ देगी। कंफर्ट की बात करें तो Tata Curvv petrol और diesel वर्जन में एक रोलर कोस्टर राइड के लिए रेडी हो जाओ in the worst way possible. Suspension तो इतना स्टिफ है कि लगता है हर स्पीड ब्रेकर पे आपका डेंटिस्ट का अपॉइंटमेंट कंफर्म हो गया। और गाड़ी के अंदर स्पेस, अरे भाई अगर आपको लगता था कूपे SUV में स्पेस भी मिलेगा तो ये जोक पे हंस लेना, क्योंकि पीछे तो दो अडल्ट्स के बैठने की ही जगह है और ऐसे में हेडरूम को तरसता रहना पड़ेगा बस। और तीन पैसेंजर्स की कहानी तो भूल ही जाओ। कूपे SUV का डिजाइन होता ही कुछ ऐसा है पीछे से। अब माइलेज की बात करें तो क्या माइलेज है या सिर्फ एक नंबर गेम? अगर आप सोच रहे हो कि Curvv petrol या Curvv diesel में एटलीस्ट माइलेज अच्छी होगी तो एक और झटके के लिए रेडी हो जाओ। ये गाड़ी आपके वॉलेट का फुल ध्यान रखती है। petrol और diesel variants में माइलेज देना जैसे एक ऑप्शनल फीचर हो गया है। सिटी ड्राइविंग में तो बस टैंक भरते रहो और हाईवे पे वेल लेट से काफी कॉफी ब्रेक्स की जरूरत पड़ेगी। मार्केट पोजीशनिंग को देखो जरा, सस्ती लैम्बोर्गिनी महंगा ऑटो, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आपको बहुत सारे डिस्कशन फोरम्स में भी यही पढ़ने को मिलेगा। Tata Motors ने शायद अपनी Curvv को मार्केट में एक प्रीमियम SUV के रूप में पोजीशन किया है, लेकिन रियल वर्ल्ड में ये गाड़ी ऐसी है जैसे किसी ने फरारी का दिखावा करके नैनो लॉन्च कर दी हो।
भाई मजा।
कूपे SUV एक अलग कैटेगरी है, लेकिन ये तो कैटेगरी के नाम पे वेल you know क्या है। Tata Curvv price on road देख के लगता है कि टाटा ने बस इमोशनल अत्याचार किया है अपने लॉयल कस्टमर्स के साथ। मेरा कंक्लूजन है कि सोच लो, अगर आप वैसे कस्टमर हो जो बस ब्रांड नेम पे जाके खरीदने के लिए रेडी हो तो Tata Curvv 2024 आपके लिए परफेक्ट चॉइस है। लेकिन अगर आप थोड़ा सोच समझ के अपने पैसे खर्च करते हो तो ये गाड़ी सिर्फ शोरूम के शाइनी लाइट्स में अच्छी लगती है। रियल लाइफ में it's a disappointment wrapped in a futuristic body. लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो इसकी तारीफें करते हैं, बहुत सारे रिव्यूअर्स हैं जो वाह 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 करते हैं, तो आप भी जानते हो कि इसके पीछे का सच क्या है। मैं तो कंफर्म हूं कि अभी हो या फ्यूचर में हो, टाटा कभी मेरे को नहीं बुलाने वाला अपनी किसी भी लॉन्च पे, क्योंकि आज जिस तरह से फनी तौर पे गाड़ी का पे एक रिव्यू किया है जो आगे आने वाले दो से तीन साल के बाद भी आपको फील होने वाला है, तो मुझे लगता है कि मैं तो टाटा के रिव्यू से बैन ही हो गया हूं। बाकी आप देख लो, आपका क्या सोचना है, आपका क्या कहना है, जाके लेनी है तो लो, वरना कमेंट में बताओ। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।